ओके, सो स्टार्ट करेगा इस, बोलो आया ना। स्क्रीन फुल नाही येते पीसीची, कुठून तरी क्रॉप केलेली आहे, क्रॉप करून झूम केलेली आहे, एकदा चेक करशील। ओके, क्या बोलते सब लोग? ठीक है, अपना चैप्टर कंप्लीट हो जाएगा आज, इंडियन, रेगुलेटरी फ्रेमवर्क्स। ठीक है, सो ये होने के बाद में हमें मंडे से मूव करना पड़ेगा in another chapter that is contract act. ठीक है, ओके, नियरली आपके नोट्स वगैरह आ जाएंगे मंडे तक के, तो उसके बाद में जब सर बोलेंगे, मनीष सर, कलेक्ट करने के लिए, उस वक्त सभी के नोट्स कलेक्ट कर लेना। ठीक है, इंडिविजुअल नहीं बांटेंगे, रीजन इज, हर एक का एक एक बुक लेते बैठोगे तो आपको तकलीफ हो जाएगी, तो सबका सेट ही मिलेगा साथ में। तो जब मनीष सर डिक्लेयर करेंगे at that time just collect the books. ठीक है, चलो स्टार्ट करेगा इस, बोलो हाँ है ना, पूर्ण आलाय कवर। ठीक है, ओके, हर हर महादेव मित्रों, चलिए स्टार्ट करते हैं, ध्यान देना। First and foremost thing, last lectures के अंदर हमने Indian monetary Indian regulatory framework के अंदर देखा था कि भाई साहब किस प्रकार से आपके बचे हुए दो मिनिस्ट्रीज काम करती है, that is ministry of home affairs और दूसरी वाली मिनिस्ट्री कौन सी थी, ministry of law and justice. हमने तीन अथॉरिटीज की बात करना शुरू किया था, दैट इज सेबी जो फाइनेंशियल मार्केट के फ्रेमवर्क में सबसे अपेक्स है, बैंकिंग रेगुलेशन के मार्केट में that is RBI, and third we were talking about IBBI, insolvency bankruptcy board of India, जो इंसॉल्वेंसी के केस में यूज होता है। क्लियर है? आज हमको नियरली उसी का राइटअप कंप्लीट करना है। आज का लेक्चर थोड़ा शॉर्ट रहने वाला है, नियरली 40-45 मिनट्स का। ठीक है, ये कंप्लीट करने के बाद हम चैप्टर कंप्लीट करेंगे। तो देख, खुशी देखो जिंदगी के अंदर, नालायक लोग, हे सर सैटरडे है, हाँ हाँ, नालायक। ठीक है, सो थोड़ा सा आज का लेक्चर शॉर्ट रहेगा क्योंकि एनीवेज कंटेंट फिनिश अप हो रहा है and we are in the very proper speed. मेरे को लगा नहीं था इतने जल्दी इंडियन मॉनेटरी रेगुलेटरी फ्रेमवर्क काम कर जाएगा, पर तुम जिस तरीके से फटाफट फटाफट सब एब्सॉर्ब कर ले रहे हो, ठीक है, इतनी भी तारीफ नहीं कर पाऊंगा मैं। ठीक है, बस <coughs> चलिए स्टार्ट करें, बोलो ऐसा no. First and foremost thing, heading डालिएगा, the important authorities, the important authorities, heading, main heading, the important authorities, important authorities of regulatory framework, the important authorities of regulatory framework, important authorities of regulatory framework. <clears throat> उसके अंदर सबसे पहले आएगा सेबी, नीचे सब हेडिंग सेबी, सब हेडिंग सेबी लिखेगा। Point number 1, SEBI is an Indian regulatory body. SEBI is an Indian regulatory body considered as apex authority, considered as apex authority of, of considered as apex authority of financial and commodity market, considered as apex authority of financial and commodity market, apex authority of financial and commodity market. लिखा सबने? पॉइंट नंबर 2, सेबी कौन से मिनिस्ट्री के नीचे आएगा? Can you tell me कौन से मिनिस्ट्री में आएगा? एनीवन? कैपिटल फाइनेंशियल मार्केट तो फाइनेंस ही आएगा। Point number 2, SEBI is governed by, SEBI is governed by the Ministry of Finance. SEBI is governed by the Ministry of Finance, Ministry of Finance, dealing with, dealing with, dealing with trading of securities and commodities, dealing with trading, trading of securities, trading of securities and commodities. Full stop. Next point. SEBI is enacted, SEBI is enacted on 12th April 1988, on 12th April 1988, SEBI is enacted on 12th April 1988, 12th April 1988, and created its own working law, and created its own working law On 30th January, created its own working law on 30th January, 30th January, 30th म्हणजे 30 क्या, मेरे को बताओ 38 कैसे रहेगा? अच्छा बता रहे हो, ठीक है, नहीं जिनको नहीं समझ में आया उनके लिए 38 जनवरी कैसे रहेगा? Enacted on 30th January 1992, 30th January 1992, called as SEBI Act, called as SEBI Act 1992, called as SEBI Act 1992. Full stop. लिख लिया सबने? अब जो नेक्स्ट पॉइंट लिखवा रहा हूँ वो तुम्हारे सिलेबस में या मॉड्यूल में नहीं दिया है। मॉड्यूल में तो इतू से पॉइंट दिया कि उसके ऊपर दो मार्क देना भी मुश्किल है। अरे क्यों ही बना रहे हैं यार, सीरियसली। नेक्स्ट पॉइंट लिखेगा, SEBI mainly regulates, SEBI mainly regulates the stock exchanges, SEBI mainly regulates the stock exchanges, comma their brokers, stock exchanges, comma their brokers, as well as investors, as well as investors. Next point, मुझे बताओ सिर्फ स्टॉक मार्केट को सेबी रेगुलेट करता है? म्यूचुअल फंड्स के बारे में क्या ख्याल है? क्या सेबी म्यूचुअल फंड्स को भी रेगुलेट करता है क्या, कि नहीं करता है या नहीं करता है? It has to, because mutual fund maximum investment market में ही करते हैं, शेयर मार्केट में। ये सुनो तो लिखेगा SEBI also regulates, SEBI also regulates the mutual funds, the mutual funds, the asset management companies, the mutual funds, the asset management companies, the mutual funds, the asset management companies, and the merchant bankers, the mutual funds, the asset management companies, and the merchant bankers.
Full stop. लिख लिया सबने? नेक्स्ट पॉइंट, दो तीन पॉइंट ज्यादा लिखवा दे रहा हूं, they can cash you a better marks, ठीक है। <clears throat> SEBI is very vigilant. SEBI is very vigilant. What is vigilancy? Aware, aware, very active, very actively aware you can say, ठीक है। SEBI is very vigilant. Vigilance का स्पेलिंग आता है V I G I, मेरे को स्पेलिंग पूछ रहे हो, शर्म नहीं आती तुमको? V I G I L E N T या L A N T, I am just confused in that. L E N T, vigilant. SEBI is vigilant regarding entire stock market. SEBI is vigilant regarding entire stock market, entire stock market and its defaults, and its defaults, entire stock market and its defaults. Defaults मतलब गलतियां, defaults for which, for which SEBI can impose heavy penalties, for which SEBI can impose heavy penalties and imprisonments, for which SEBI can impose heavy penalties and imprisonments. लिख लिया सबने? Everybody yes or no? Next, यहां आपका सेबी होता है खत्म। नेक्स्ट इज आरबीआई, सब हेडिंग डालिएगा, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया। कल हमने आरबीआई देखा था ना क्या है करके, बोलो हाँ या ना? कल का डायग्राम याद है क्या? ओके, लिखिएगा। कल का डायग्राम ड्रॉ किया था क्या तुमने? कुछ नालायक लोगों ने नहीं किया मेरे को लग रहा है। किया ना पक्का? नहीं किया तो आज फोटो खींच लीजिएगा एंड में, ठीक है। RBI, the Reserve Bank of India, heading डाला सबने, बोलो यस और नो। लिखना point number 1, it is a central bank, it is a central bank and a regulatory body, and a regulatory body, it is a central bank and regulatory body who is responsible, who is responsible for regulation, who is responsible for regulation of Indian banking system, who is responsible for regulation of Indian banking system.
मेरे को ऐसा मजा आता है ना कभी कभी मॉड्यूल पढ़ते वक्त जीवन में, आप पढ़ के खुद परेशान। It is under ownership of Ministry of Finance. Next point, point number 2, कुछ भी उठा के पेल देते, मन में आया वो word, ownership of Ministry of Finance. Point number 2 लिखना, it is under the control, it is under the control and administration, it is under the control and administration of Ministry of Finance, of Ministry of Finance. ये सेंटेंस अभी मेरे को, मेरे को सच में बताना, ये कैसा sentence, responsible for control issue and maintaining supply of Indian rupees. Supply, so ये सप्लाई करता है इंडिया में, बहुत सारी चीजें सप्लाई होती है, ये भी एक होती है। It is like तुम कोई फेक करेंसी सप्लाई कर रहे हो इंडिया में, ठीक है। सो it is और नॉट, ऐसा लिखना चाहिए कि it is responsible for manufacturing of the Indian rupee notes and coins, ठीक है, फॉर the purpose of अच्छा करेंसी चलन रहे इसलिए। समझ में आ रहा है? Supply is, anyways. Point number 3, it is responsible for, it is responsible for manufacturing, manufacturing, controlling, manufacturing, controlling and issuing, issuing the Indian rupees, Indian rupees according to the need, according to the need of the market, according to the need of the market, full stop. उसमें ही आगे कंटिन्यू लिखना। It is also responsible, it is also responsible for exchanging, it is also responsible for exchanging damaged currency notes and coins, damaged currency notes and the coins.
Exchanging damaged currency notes and the coins and their regulation. Damaged currency notes and the coins and their regulation. आपने बीच में सुना होगा ये कुछ रूल्स प्रोबेबली जो अभी तक यूज नहीं हुए। बीच में इन आरबीआई ने सर्कुलर निकाला था, कलर लगे हुए, मेनली होली के समय पे ऐसे सर्कुलर्स निकालते हैं आरबीआई कि कलर लगी हुई नोट नहीं चलेगी, है ना। तुम कई बार शॉप में जाते हो, कलर लगे हुए नोट देते हो तो वो नहीं चलता है, शॉपकीपर एडजस्ट नहीं करता है, बोलो हाँ है ना, एक्सेप्ट नहीं करता है। भाई because RBI है वो सर्कुलर, कलर लिखे हुए नोट नहीं चलेंगे, लिखे हुए करेंसी के ऊपर लिखे हुए नोट्स नहीं चलेंगे। फटे हुए नोट्स है तो आप उसको एक्सचेंज कर सकते हो किसी भी बैंक में। तो ऐसे साथ में आपको शायद नहीं पता, पहले क्रेडिट कार्ड के लिए पिन नहीं लगता था। आज के डेट में भी बहुत सारे ऐसे वेबसाइट्स हैं जहां पे क्रेडिट कार्ड स्वाइप करने पे या क्रेडिट कार्ड डिटेल्स देने पे पिन नहीं लगता है, ठीक है। डायरेक्टली आपके क्रेडिट कार्ड में से अमाउंट कट जाता है। पहले ऐसा हुआ करता था कि क्रेडिट कार्ड का, आपके क्रेडिट कार्ड का किसी को नंबर भी पता चल गया तो ऐसे सिचुएशन में ही कैन आपके क्रेडिट कार्ड से पैसा लेके चल जाएगा। That was actually happening. फिर आरबीआई ने सर्कुलर लाया कि क्रेडिट कार्ड पिन के साथ, क्रेडिट कार्ड के साथ में क्रेडिट कार्ड का सीवीवी नंबर चाहिए। फिर सीवीवी नंबर भी लोगों ने चुराना शुरू कर दिया। <laughs> फिर क्रेडिट कार्ड के साथ में सीवीवी भी चाहिए, और फिर डेबिट कार्ड के लिए जैसे पिन लगता था वैसे क्रेडिट कार्ड के लिए भी अप्लाई शुरू कर, करना शुरू कर दिया। इसलिए आप क्रेडिट कार्ड आज के डेट में स्वाइप करते हुए रिक्वायर पिन नंबर, पर पहले ये नहीं था। Earlier it was just a style, मतलब लोग इसको स्टाइल स्टेटमेंट कहते थे पैसे उड़ाने का, कि take out a credit card, just ऐसा स्क्रैच कर दिया सामने अमाउंट देख के तो इमीडिएटली पैसा डिडक्ट होता, you don't have to enter the pin वगैरह कुछ भी नहीं। सामने अमाउंट दिखे, आप मशीन पर से उसको टैप कर दो या सिर्फ स्वाइप कर दो तो भी पैसा कट जाता था। Actually the credit cards was made only for the purpose of fast disbur-, fast disbursement of the money. Credit card का एक्चुअल मोटिव ही वो था, पहले तो क्रेडिट देना and second is fast disbursement of money, कि आपको कोई टेंशन ही नहीं रहना चाहिए। तो it was used as a, uh, statement और an action for the rich people कि भाई हमारे पास क्रेडिट कार्ड है। पर आज के डेट में तो वो ठोक के भाव में क्रेडिट कार्ड बेच रहे हैं सब लोग, हाँ है ना। तुमको नहीं भी चाहिए तो दिन में चार फोन आते हैं, सर क्रेडिट कार्ड घेऊन घ्या ना, बोलो ऐसा ना सर आमच्याकडे एक ऑफर आली है तुमच्या क्रेडिट कार्डसाठी, तुमने कभी हाँ बोल देने का, ठीक है। अब तुम्हें तो इशू नहीं करेंगे, सैलरी स्लिप है किसी क्रेडिट कार्ड वगैरह है, ठीक है, तो तुमको इशू नहीं करेंगे because तुम्हारे पास सैलरी स्टेटमेंट नहीं है, इनकम स्टेटमेंट नहीं है, so it's quite difficult to have the credit cards, clear है। पर ऐसे सिचुएशन में क्रेडिट कार्ड एक्चुअली मैं अगर आपको बताऊं तो credit cards are good things. पूछो क्यों? 45 डेज तक के बिना इंटरेस्ट का पैसा यूज करने के लिए मिल रहा है, वो भी लाइफ टाइम के लिए। क्योंकि आपका 10 लाख का अगर क्रेडिट कार्ड का लिमिट है तो you are using 45 days तक के 10 लाख रुपए का लाइफ टाइम के लिए क्रेडिट कार्ड, और वो बार बार अपग्रेड करते जाते हैं। मतलब अगर आपका क्रेडिट स्कोर काफी अच्छा है तो आपका credit card can range up to 50 lakhs rupees. तो आप बिंदास साफ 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 स्वाइप करते हुए 50 लाख एक टका के हिसाब से मार्केट में मिनिमम इंटरेस्ट 50,000 का स्टार्ट करता है।
पर क्रेडिट कार्ड 45 डेज तक के आपको कोई इंटरेस्ट नहीं लगाता। दैट मीन्स 75,000 अगर आप 50 लैक्स का क्रेडिट कार्ड उठा रहे हो तो 75,000 you are just saving on the terms of the interest, provided उतना इनकम भी होना। क्रेडिट कार्ड पैसा 45 डेज बाद पे करना पड़ता है। <laughs> ठीक है, सो अगर आपका इनकम उतना है तो you can just try this. ठीक है, तो बहुत सारे इकोनॉमिक एडवाइजर्स जो होते हैं, फाइनेंशियल एडवाइजर्स, वो हमेशा यही बोलते हैं कि cut down your debit cards, work on credit cards. हाँ, पर क्रेडिट कार्ड के लेट पेमेंट के इंटरेस्ट और चार्जेस बहुत बेकार होते हैं। So please be aware of. उसके लिए मैंडेट लगा सकते हो आप, स्ट्रेट अवे बैंक मैंडेट लगा सकते हो कि भैया इस दिन ड्यू डेट के 5 दिन पहले पे हो जाएगा। एक बार बैंक मैंडेट लगा दिया तो you have to obey it, consistently swipe करते रहो, use it, that is a money without a interest. ठीक है, <clears throat> ऐसे बहुत सारी चीजें आप कर सकते हो। थोड़ा थोड़ा जैसे जैसे सीए लर्न करोगे तो थोड़ा सीए जैसा बिहेव भी करना, खुद के लाइफ में भी यूज करना, ऐसे नहीं कि लोगों को कंसल्ट करके बता रहे सिर्फ। समझ में आ रहा है सबको? हाँ है ना। फॉर एग्जाम्पल एक और चीज बोलूं चलेगा? सीए बन जाओगे जिंदगी में, घर लोगे घर, अब समझो तुमने सेविंग कर करके 1 करोड़ रुपए जमा किया, ठीक है, मैंने बोला था कि सेविंग कर करके 1 करोड़ रुपए तुमने जमा किया, it's not big deal. जब तक तुम सीए बनोगे, मैंने कल ही बोला 15-20 लाख के लिए महँगे नहीं हो। 5 साल में तुमने अगर एक आध करोड़ रुपए जमा किया, 6 साल में जमा किया, तो don't this madness कि भैया 1 करोड़ के घर के लिए पूरा 80 लाख या 90 लाख का डाउन पेमेंट कर दिया। नो, 1 करोड़ का घर लेना है, 15-20 लाख रुपए पे करने के, हाँ बचा हुआ पूरा होम लोन लेने का। और जिसके घर पे बिजनेस है उसने तो लेने का ही होम लोन, लेने का मतलब लेने का, उसका इंटरेस्ट का डिडक्शन मिलता है बिजनेस के लिए, ठीक है, पूरा होम लोन लेने का। और जो 70 लाख रुपए या 80 लाख रुपए आपके बचेंगे वो उठा के म्यूचुअल फंड में डालने का। होम लोन का इंटरेस्ट रेट करता है 8.5% आज के डेट में, म्यूचुअल फंड का रिटर्न मिनिमम 15% आता है, 7.5% विदाउट डूइंग एनीथिंग, ठीक है, उसमें तुम्हारी ईएमआई भी जाएगी, तो जितना तुमको इंटरेस्ट है उसके हिसाब से तुम्हारी ईएमआई कट जाएगी। Are you understanding? उसमें भी क्या करने का, उसमें भी होम लोन लेने का खुद के नाम पे, सीए बनने के फायदे। सो, उसमें भी क्या करने का, वो पहले तो घर खुद के नाम पे लेने का, लोन लेने का। अब तुमको इंटरेस्ट का डिडक्शन इनकम टैक्स में 2.5 लाख तक के ही अलाउड है, मतलब तुम्हारा 10 लाख का इनकम है तो 2.5 लाख तुमने इंटरेस्ट के तौर पे पे किया तो 2.5 लाख पे टैक्स नहीं लगेगा। पर तुम अगर इंटरेस्ट साल भर का 20-30 लाख पे कर रहे हो तो वो इंटरेस्ट का कैसे डिडक्शन? जैसे तुमने 1 करोड़ का होम लोन लिया तो 10 लाख रुपए साल का इंटरेस्ट देना पड़ेगा, 8.5 लाख तो भी, तो 2.5 लाख ही अगर लिमिट है तो मैं ऊपर के 5-6 लाख के ऊपर टैक्स कैसे सेव करूं? तो क्या करने का, खुद के नाम पे घर लेने का, होम लोन लेने का, और खुद का ही घर खुद के ही डैड या मॉम को भाड़े पे देने का।
और उनसे रेंट चार्ज करने का। तो घर का पैसा घर में रहा, घर का पैसा कहां? घर में रहा। और जितना, और ये टैक्स में लिखा है कि जितना तुम इंटरेस्ट पे करते हो let out property के ऊपर, वो पूरा का पूरा इंटरेस्ट डिडक्टेबल होता है। फॉर एग्जाम्पल, अभी ऋषभ सर ने घर लिया, ऋषभ सर ने क्या लिया? घर लिया। ऋषभ सर ने घर लिया होगा चार पांच करोड़ का, हाँ बड़ा घर लिया एकदम, जिला लिया है उन्होंने, ठीक है। सो ऋषभ सर ने घर लिया पांच करोड़ का, पांच करोड़ के ऊपर लोन केस कर लिया तीन साढ़े तीन करोड़ का। अब साढ़े तीन करोड़ के ऊपर आप आठ टका से भी इंटरेस्ट बोलो तो आठ ट्रिक चौबीस, चौबीस लाख रुपए अगर साल का इंटरेस्ट ऋषभ सर पे कर रहे हैं तो उन्होंने क्या करना, सिंपल, हर सीए ये करता है, उन्होंने घर को खुद के डैड को भाड़े पे दे दिया और डैड से रेंटल इनकम ले रहे हैं साल का बारह पंद्रह लाख, घर का पैसा घर में किधर जाएगा। और ये जो चौबीस लाख रुपए इंटरेस्ट पे कर रहे हैं ना, उसको एक्सपेंसेस दिखा रहे हैं क्योंकि बिजनेस है, कमर्शियल कोचिंग, तो उसको इंटरेस्ट दिखा रहे एंड उसका पूरा टैक्स डिडक्शन ले रहे। तो एक्चुअल इंटरेस्ट जो ऋषभ सर को लग रहा है it's eight percent minus thirty percent of eight percent, मतलब टू पॉइंट फाइव परसेंट कम इंटरेस्ट उनको लग रहा है, which is five point five percent के हिसाब से सिर्फ वो इंटरेस्ट पे कर रहे हैं। और वो जो तीन साढ़े तीन करोड़ रुपए उनके पास है वो पूरा म्यूचुअल फंड में डाला है, जहां से पंद्रह टके का इनकम अलग आ रहा, मतलब इफेक्टिव आउटफ्लो जा रहा साढ़े पांच टका और इफेक्टिव इनफ्लो आ रहा पंद्रह टका। और म्यूचुअल फंड की इन्वेस्टमेंट भी ऐसा नहीं कि खुद के नाम पे की, क्योंकि अगर खुद के नाम पे की तो तीस परसेंट उसमें भी कटेगा टैक्स का इंटरेस्ट पे, वो कर दी खुद के डैड के नाम पे, मम्मी के नाम पे, तो वहां से पंद्रह टका इंटरेस्ट आ रहा है, यहां से साढ़े पांच जा रहा है, आदमी नेट में दस टका के फायदे में खड़ा है। This is how the CA should work. खुद के लाइफ में इंप्लीमेंट करना शुरू करो। समझ में आ रहा है? मैं आपको एक और मस्त टेक्निक बोल सकता हूँ। This makes me very unpopular but still तुम्हारे फायदे की बातें समझ लेना, सुन लेना। बताओ, सुनोगे अच्छे से? हाँ हाँ सर, हाँ हाँ, पैसे की बात है तो कभी भी सर, इसके लिए तो वक्त ही वक्त है। मस्त टिप, इतना सुंदर टिप है ना, कभी सोचा नहीं होगा। कुछ नहीं करने का, हर जुलाई में, अभी जुलाई आ रहा है, हर जुलाई में खुद का सात लाख तक के इनकम टैक्स नहीं लगता, बोलो हाँ है ना, छह साढ़े छह लाख का रिटर्न फाइल कर देने का कि मैंने कमाया। सर मर मैंने तो कमाया ही नहीं। इनकम टैक्स वाले इनकम छुपाने पे पेनल्टी लगाते हैं, दिखाने पे थोड़ी लगाते हैं।
क्या गलत कर रहे हैं ना? छह साढ़े छह लाख मेरा इनकम है, मैंने कैश में उड़ाया। क्या करता है? सीए कर रहा हूं तो लोगों के सैलरी रिटर्न भरता हूं, पैसे किधर है? वो आ रहे कैश में, उड़ा दिए। क्लास की फीस लग गई, बुक्स का खर्चा लग गया, खुद के नाम पे एक बाइक खरीदी है, फोन का खर्चा, ये वो उड़े, अय्याशी में सीए कर रहा बोलना मैं। अब सुनो, नहीं बात सुनो, you continue this for next four years और फाइव इयर्स। छह लाख रुपए साल का, पांच साल तुमने रिटर्न भरा, तीस लाख रुपए बैलेंस शीट पे जमा हो गया। जोर से बोलो हाँ या ना? अरे जोर से बोलो सर नो। तुम्हारे बैलेंस शीट में थर्टी लाख रुपीस दिखना चाहिए असेट साइड, कैश या बैंक बैलेंस कुछ तो भी, या कोई असेट दिखनी चाहिए तीस लाख की। बस उतना ही करना है। जिस दिन तुम जॉब या प्रैक्टिस शुरू करोगे और कभी अंडर the table तुमको तीस चालीस लाख मिल गए, तो जिस दिन मिले उस दिन व्हाइट बने हुए हैं। जिस दिन तीस लाख अंडर the table मिले, बैलेंस शीट में तो ऑलरेडी खड़े हैं ना, जो एक्चुअली तुमने इनकम टैक्स में बोल दिया कि मैंने कमाया है करके, तो अगर घर पे रेड भी पड़ गई, कैश में तीस लाख मिले, ये क्या balance sheet matching, balance sheet tally, ठीक है। तो खुद के साथ इंप्लीमेंट करने का, घबराने का नहीं। तो ये जुलाई में जाने का और रिटर्न फाइल करने का, छह लाख सात लाख तक के एग्जाम टैक्स जितना दिखा सकते। मैं तो तुमको सच में ये बोलता हूं, सेविंग में से एक हाथ दो हजार का टैक्स पे करना पड़ा चलता, डेढ़ दो हजार रुपए साल भर में दो पांच हजार रुपए बचाओ। तुमको दस टका मतलब पांच दस टका के इनकम टैक्स में पचास हजार की इनकम वाइट हो रही। बाद में जब कमाना शुरू करोगे ना, उस वक्त तुमको तीस टके से टैक्स भरना है बेटा। उस वक्त जब कमाना शुरू करोगे तीस टके से, तो मैं रहता ना तो मैं तो दस लाख तक की इनकम दिखाता था, टैक्स कितना आएगा मेरे को? तीस पैंतीस हजार प्रोबेबली। अगर थोड़ा भी सोचो जिंदगी के अंदर, बीस प-, तीस पैंतीस भी नहीं, सात लाख के ऊपर, साढ़े सात लाख के ऊपर बीस पच्चीस हजार टैक्स, उसमें भी तुम एटीसी का डिडक्शन मार लो, एटीडीडी का डिडक्शन मार लो, ऐसे दो तीन डिडक्शन मार लो, तो हार्डली तुमको पांच दस हजार से ज्यादा टैक्स नहीं आने वाला। घर वालों को समझाने का, बिठाने का, बोलना पप्पा इधर आओ, ये स्कीम आई है ना। सीरियस बात, तुमने नौ लाख सात लाख तक का इनकम वैसे ही एग्जाम्प्ट है, डेढ़ दो लाख के अगर तुमने डिडक्शन मार लिए, एटीसी ये फलना ढकना, तुम नौ साढ़े नौ लाख तक के तुमको कोई टैक्स भरने की जरूरत नहीं है। पचास हजार रुपए के ऊपर पांच दस हजार दस परसेंट के हिसाब से टैक्स भर दिया, भाई तेरा साल का दस लाख का इनकम वाइट हो रहा है जो आया नहीं है।
तू सोच पांच साल में पचास लाख का इनकम व्हाइट कर रहा है तू, पांच साल में कितने का? पचास। समझ में आ रहा है मैं क्या कह रहा हूं? जोर से बोले एक बार सुनो। तो अगर तुमको पांच साल के बाद में तुमने प्रैक्टिस शुरू किया या कुछ भी शुरू किया, एक आधा कांड भी कर दिया ना, तुम्हारे पास, तुम सीईओ, तुम्हारे पास कांड आएंगे भाई, तुम्हारे पास ऐसे ऐसे ऑफर आते हैं कि भाई ये ब्लैक को व्हाइट में कन्वर्ट करना है, व्हाइट को ब्लैक में कन्वर्ट करना है। प्रैक्टिस वाले आधा काम क्या करते हैं? बोलना हाँ मैं देता हूं ना, कोई दिक्कत नहीं, ले लेने का पचास साठ लाख का कैश ले लेने का, पांच परसेंट उसके ऊपर भी चार्ज करने का, ढाई लाख मिल रहा है ना भाई पचास लाख का कैश व्हाइट करने के लिए, और क्या चाहिए तुमको जीवन में? कर देने, खत्म, काम ही है। सीए क्यों चूज किया? पैसा कमाने के लिए, इन खत्म बात। समझ में आया पक्का आया ना? तो दो तीन चीजें यूज करो, जिंदगी में बहुत फायदे में रहोगे, ठीक है। इस बार रिटर्न फाइल करने का है। अब ये उन केसेस में मुश्किल है जिनके घर पे ऑलरेडी बिजनेस है। You might don't know, तुम्हारे घर वाले तुम्हारे नाम पे ऑलरेडी ये कर रहे होंगे, प्रोबेबली कर रहे होंगे, ठीक है। तो कृपया चेक करके, नहीं तो पता चला पप्पा अलग रिटर्न फाइल कर रहे हैं, तुम भी अलग रिटर्न, दोनों का मिलके बीस लाख, ठीक है। उधर से एक नोटिस आया मस्त कि सर तुम्हारे दो इनकम स्टेटमेंट आ रहे हैं इधर, ठीक है। चलो नेक्स्ट पॉइंट लिखिए। जो भी करना मेरा एक परसेंट मत भूलना, हाँ। चलो स्टार्ट करें, बोलो आया ना। Okay next point, RBI, RBI have power, RBI have power to issue circulars, to issue circulars and regulate payment systems, to issue circulars and regulate payment systems and give time to time directions, and give time to time directions to maintain economy and its developments, to give time to time instructions to maintain economy and its developments, to maintain economy and its क्या बोले एक बार developments, full stop. Next one, Bharatiya reserve bank note, Bharatiya reserve bank note भारतीय रिजर्व बैंक नोट मुद्रण, भारतीय रिजर्व बैंक नोट मुद्रण, मुद्रण मतलब मैन्युफैक्चरर, प्रिंटर, भारतीय रिजर्व बैंक नोट मुद्रण, M U D R A N, bracket में B R B N M, B R B N M, bracket close, is a special division of RBI, is a special division of RBI involved in printing of currency notes, involved in printing of currency notes, having printing press at, having printing presses, presses भी बोल सकते हैं, printing presses at, <coughs> having printing presses at Western India, having printing presses at Western India, Nashik, Western India Nashik, and Central India Dewas, and Central India Dewas. दो ही जगह प्रिंटिंग प्रेसेस है, इससे ज्यादा खोल भी नहीं सकते हैं। Western India Nashik and Central India का बोले एक बार देवास। एनीवन फ्रॉम नासिक? अपने को एक प्लान बनाने का है, ठीक है। नेक्स्ट वन, <laughs> नेक्स्ट पॉइंट अगला। RBI has established National Payment Corporation. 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 A specialized division, a specialized division to regulate payment and settlement systems. A specialized division to regulate payment and settlement systems. To regulate payment and settlement systems in India. In India. Full stop.
Next point, RBI also have, RBI also have insurance, insurance and credit guarantee corporation. RBI also have insurance and credit guarantee corporation, credit guarantee corporation for providing insurance of deposits, <clears throat> for providing insurance of deposits and credit facilities, <clears throat> insurance of deposit and credit facilities. Full stop. लिख लिया सबने? नेक्स्ट, अगला सब heading, insolvency bankruptcy board of India, insolvency bankruptcy board of India, insolvency bankruptcy board of India, full stop. लिखना, It is an Indian regulatory authority. Point number one, it is an Indian regulatory authority. It is an Indian regulatory authority involved in, involved in management of the insolvent. It is an Indian regulatory authority involved in management of insolvent and bankrupt corporates, management of insolvent and bankrupt corporates and their, and their reformation, and their reformation, full stop. Point number 2, it have, it have three different departments. It have three different departments. Point number A, it have three different departments. Point number A, Insolvency professional agencies, insolvency professional agencies, insolvency professional agencies. Point number B, insolvency professionals. Point number B, insolvency professionals. Professional agencies, professionals दोनों डिफरेंट है। Point number A, insolvency professional agencies. Point number B, insolvency professionals. Point number C, information utility. Point number C, information utilities. A में इंसॉल्वेंसी प्रोफेशनल एजेंसी, बी में insolvency professionals, point number C में इंफॉर्मेशन यूटिलिटीज। लिख लिया सबने? जोर से बोलो yes और no. Now do you know what is insolvency professional agency is? Insolvency professional agency is an agency which provide insolvency professionals. Thank you so much. अरे मैं गलत कुछ नहीं, वही है। पर आपको पता है कौन रहता है insolvency professional agency? ICAI, ICSI, ICMAI, ये तीन ही इंसॉल्वेंसी प्रोफेशनल एजेंसीज है। और ये इंसॉल्वेंसी प्रोफेशनल्स देते हैं क्योंकि इंसॉल्वेंसी प्रोफेशनल होते हैं सीए, सीएस, सीएमए। इन तीनों में से जो भी बंदा सीए, सीएस, सीएमए कंप्लीट करेगा, कल मैंने बोला था याद है, इंसॉल्वेंसी प्रोफेशनल बनने के लिए सीए के बाद एग्जाम देनी पड़ती है, जहां से हम भटक के फ्यूचर प्लानिंग में लग गए थे। बोलो हाँ है ना? सो CA, CS, CMA are the insolvency professionals, और आईसीआई, आईसीएसआई, आईसीएमआई इनको बनाती है, इसलिए इनको इंसॉल्वेंसी प्रोफेशनल एजेंसीज बोला जाता है। Are you understanding? तो आपने जहां इंसॉल्वेंसी प्रोफेशनल एजेंसीज लिखा उसके साइड में ब्रैकेट में लिखिए ICAI, ICSI, ICMAI, ICSI, ICAI, comma ICSI, comma ICMAI, MAI, ICMAI, CMA institute. ठीक है। उसके बाद में इंसॉल्वेंसी प्रोफेशनल्स जहां लिखा है पॉइंट बी में, उसके बाजू में लिखना CA comma CS comma CMS, CA, CS, CMS. ठीक है। इंफॉर्मेशन यूटिलिटी के बाजू में कॉमा ब्रैकेट में लिखना, इंफॉर्मेशन यूटिलिटी के बाजू में ब्रैकेट में लिखना a hub of all financial informations, a hub of all financial informations, hub of all financial informations of Indian companies, of Indian companies and artificial persons, and artificial persons.
Full stop. लिख लिया सबने? Next point, the IBBI, the IBBI is incorporated, the IBBI is incorporated under Insolvency Bankruptcy Code. IBBI is incorporated under Insolvency Bankruptcy Code 2016. Incorporated under Insolvency Bankruptcy Code 2016. ये लॉ का नाम है, जैसे कंपनीज एक्ट 2013 है, वैसे इंसॉल्वेंसी बैंक्रप्सी कोड 2016 है, उसके अंदर आईबीबीआई बना है, ठीक है। 2016 on, on 1 October 2016, on 1 October 2016, 1 October 2016, full stop. लिख लिया सबने? बोलो हाँ है ना। Next, it provides the resolution process. Next point, it provides the resolution process. It provides the resolution process for, for corporates and non-corporates, for corporates and non-corporates in financial stressed situations, for corporates and non-corporates in financial stressed, financial stressed situation, financial या financially, financially stressed situation, ठीक है। Last point, last point उसमें the process are handled by, the process are handled by, handled by NCLT, NCLT, NCLT सुना है क्या होता है? नेशनल कंपनी लॉ ट्रिब्यूनल। तो इंसॉल्वेंसी बैंक्रप्सी कोड में एनसीएलटी is a authority, ठीक है। हम एनसीएलटी के ऊपर वापस जाएंगे कंपनीज एक्ट में, एलएलपी में, वहां पे हमको इसकी जरूरत पड़ने ही वाली है। So one is NCLT comma DRT. DRT सुना है? DRT is called as debt recovery tribunal. जिनको लॉन्ग फॉर्म नहीं पता ब्रैकेट में लिख के रखिए। Is handled by NCLT comma DRT, National Company Law Tribunal.
Debt recovery tribunal, NCLT DRT. लिख लिया सबने? जोर से बोलो ऐसा नो। यहां आईबीबीआई भी होता है खत्म। यहां तक समझ में आया बच्चों? जोर से बोलो ऐसा नो। अब बचा क्या? जुडिशियल अथॉरिटीज इन इंडिया, मतलब कोर्ट ऑफ लॉस, जो तो बहुत ही इजी पीजी है। मैंने आपको इसके पहले बोला था ना, ये क्या बोला था? सिविल लिटिगेशन, क्रिमिनल लिटिगेशन, जज, मैजिस्ट्रेट, जस्टिस, बोलो हाँ है ना। अच्छा मुझे एक बात बताओ, अगर तुमको कहीं अपील करना है तो सीधा सुप्रीम कोर्ट में जा सकते हो क्या? पहले कहाँ जाना पड़ेगा? District court. District court जहां डिस्ट्रिक्ट है, जहां मेट्रो सिटी है वहां मेट्रोपॉलिटन कोर्ट होता है। जहां मेट्रो सिटी वहां कौन सा कोर्ट होता है? मेट्रोपॉलिटन। डिस्ट्रिक्ट है नॉर्मल वन टू टायर थ्री टायर, वहां डिस्ट्रिक्ट कोर्ट। मेट्रोपॉलिटन सिटी है मेट्रोपॉलिटन कोर्ट। यहां अपील करने के बाद हाई कोर्ट, हाई कोर्ट के बाद सुप्रीम कोर्ट। ठीक है, तो जरा पढ़ते हैं, नीचे से ऊपर तक जाते हैं, मेट्रोपॉलिटन से जाते हैं। मेट्रोपॉलिटन सब जन रीड करेंगे। रेडी, वन टू थ्री बोलो क्या है? Metropolitan courts are established in a metropolitan cities consultation with high court where the population is 10 lakh or more. 10 lakh के ऊपर पॉपुलेशन रही तो मेट्रोपॉलिटन कोर्ट एस्टेब्लिश हो सकता है। पूना की पॉपुलेशन है 10 लाख कि नहीं है? पूना की तो बहुत है, 60-70 लाख की पॉपुलेशन। मुंबई डेढ़ दो करोड़ के ऊपर है वो। तो इन दोनों जगह पे क्या मेट्रोपॉलिटन कोर्ट आ सकता है? हाँ। अब जैसे मैं अमरावती से बिलोंग करता हूँ, पॉपुलेशन माइट बी 3 लैक्स तक के होगा। You have to have a district court there, वहां मेट्रोपॉलिटन कोर्ट आपको नहीं मिल पाएगा। क्लियर है कंसेप्ट सबको? हाँ है ना? जोर से बोलो सर नो। नीचे chief metropolitan magistrate have a power as a chief judicial magistrate and metropolitan magistrate have powers as a court of magistrate of first class. कतई जहर नशे, जिसने लिखा है ना उसको भी नहीं पता कि वो मजिस्ट्रेट का नाम कहां यूज कर रहा है। मजिस्ट्रेट क्रिमिनल लॉ का जज होता है, जज नॉर्मल सिविल लॉ का जज होता है। किधर भी कुछ भी उसने क्या लिखा है, I am very sure of this, जिसने लिखा है ना उसको पकड़ के कोई मार के भी पूछा ना क्या बोल रहा है वो नहीं बता पाएगा। सीरियसली जो बोल रहा है, सी मेट्रोपॉलिटन कोर्ट्स के दो डिविजन्स होते हैं, ठीक है। मेट्रोपॉलिटन कोर्ट्स के कितने डिवीजन होते हैं? दो। एक डिवीजन होता है सिविल डिवीजन, दूसरा होता है क्रिमिनल डिवीजन। सिविल डिवीजन जो होता है उसके अंदर जजेस बैठते हैं, क्रिमिनल डिवीजन के अंदर मजिस्ट्रेट बैठते हैं, ठीक है। There are a series of metropolitan जज, ठीक है, chief metropolitan judge, and then there is a series of chief metropolitan magistrate, metropolitan magistrate etcetera. This is absolute nonsense. Concept समझ में आ रहा है? ये कतई जहर नॉनसेंस जिसने दिया है उसको भी नहीं समझ में आ रहा है उसने क्या लिखा है, ठीक है। एनीवेज मैं इसको बेटर लेवल पे आपको बताऊंगा, लिखवा के भी दूंगा, टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, ठीक है। पर इसके लिए अपने को थोड़ा सा और काम करना है। डिस्ट्रिक्ट कोर्ट पढ़ लेते हैं। रेडी, वन टू थ्री बोलो क्या है? Below the high court are the district courts. The court of the district judge deals with the civil law matters, that is contractual disputes and claim for damages. The court of session deals with the criminal matters. Now see, अब आप खुद सोचिए, जिसने सिविल और क्रिमिनल लॉ के ऊपर पहले पैराग्राफ में कमेंट किया, वो नीचे मेट्रोपॉलिटन कोर्ट के अंदर इतनी फालतू चीजें लिख सकता था क्या? जिसने ये बोला कि सिविल लॉ के लिए आप डिस्ट्रिक्ट जज को अपॉइंट करो, आप क्रिमिनल लॉ के लिए सेशंस कोर्ट को अपॉइंट करो जिसके अंदर मजिस्ट्रेट आएगा। तो अगर ये कोई बोल रहा है ना, मतलब उसको उसका ज्ञान है। अगर उसने फिर नीचे ये ऐसी चीज लिखी ना मेट्रोपॉलिटन कोर्ट में, that means he is just copy pasting, he is doing nothing else. ठीक है, ये तुम्हारे लिखावट से ही समझ में आ रहा है कि तुम क्या कर रहे हो। This is just copy paste. अगर क्योंकि उसको पता रहता ना तो नीचे की चीज नहीं आती थी मेट्रोपॉलिटन कोर्ट की। क्लियर है? नीचे under pecuniary jurisdictions civil जज can try suits valuing not more than rupees 2 crore. Jurisdictions to the power of control. Court gets a territorial jurisdiction based on area covered by them. Cases are decided based on the local limits within which the parties reside or the property under dispute is situated. Situation is, ये कहां से कॉपी किया वो भी बोलता हूं। This is actually copied from Transfer of Properties Act, जिसका मेन एक कॉपी है, जिसका मेन एविडेंस ये यहाँ पे है। सी this, पहले बोला है 2 करोड़ के ऊपर के जो क्लेम्स है वो यहाँ पे एंटरटेन नहीं किए जाएंगे, ठीक है, not more than. दूसरा बोला है नीचे पार्टीज रिसाइडिंग रिसाइड्स और the property under the dispute is situated. अगर आप इंडियन रेगुलेटरी फ्रेमवर्क बोल रहे हो तो डिस्प्यूट सिर्फ प्रॉपर्टी से रिलेटेड रहते हैं या बाकी कोई भी रह सकते हैं? जोर से बोलो yes no. And as per their paragraph, अगर सिर्फ प्रॉपर्टी इन्वॉल्व है, अगर सिर्फ क्या इन्वॉल्व है, प्रॉपर्टी, और उसकी वैल्यू 2 करोड़ के नीचे है, तो ही जाके आप सिविल कोर्ट या डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में जा सकते हो। क्या बना रहे हो, क्या पढ़ा रहे हो, क्या जिंदगी चल रही है? क्या दूसरे यहां प्रॉपर्टी लॉ बोल दिया, ट्रांसफर ऑफ प्रॉपर्टीज एक्ट से सीधा पता चल रहा है ट्रांसफर ऑफ प्रॉपर्टीज एक्ट उठाया हुआ पैराग्राफ है। ट्रांसफर ऑफ प्रॉपर्टीज एक्ट में लिखा हुआ है, मैं मेंशन कर रहा हूं, ट्रांसफर ऑफ प्रॉपर्टीज एक्ट में लिखा हुआ है कि डिस्ट्रिक्ट कोर्ट तक के प्रॉपर्टी के लिटिगेशन सिर्फ वही जा सकते हैं जो डिस्ट्रिक्ट कोर्ट के लीगल जुरिस्डिक्शन में आते हैं और जिसका वैल्यू 2 करोड़ से कम होता है। अब उसको किधर से तो भी ये पैराग्राफ मिल रहा और उसने छाप दिया। तो इसका अब जब इसने ये बोला कि सिर्फ प्रॉपर्टी के डिस्प्यूट जाएंगे, what about other litigations, contractual litigations? मैं कॉन्ट्रैक्ट कर रहा हूं गुड्स का, क्या वो नहीं जाएगा यहाँ पे? मेरा गुड्स का ही कॉन्ट्रैक्ट 50 लाख का है, 2 करोड़ का है, 5 करोड़ का है, 10 करोड़ का है, वो कहां जाएगा? वेयर it will go? कोई कोई संबंध नहीं। Paragraph doesn't say anything about it, total nonsense, nothing else. Concept समझ में आ रहा है सबको? हाँ है ना? ये सीधी बात है कि भाई कॉपी पेस्ट किया है, मॉड्यूल बनाने की कोई इच्छा नहीं है, चैप्टर का एनीवेज एंड हो रहा है, बोले खुद भी छाप दो चल जाएगा, बच्चा क्या है वो तो बेवकूफ है।
वो तो ऐसे ही सोच रहे हैं वो। और नो शॉ, मतलब मैं नो सरप्राइज अगर इन्होंने ये सेम चीजें मॉडल आंसर में भी दी तो एग्जाम के, नो सरप्राइज, क्योंकि यहीं से कॉपी करेंगे ना, मॉडल आंसर कॉपी कहां से करेंगे। जस्ट इमेजिन इंडिया के one of the toughest course का इंस्टीट्यूट जिसका रिजल्ट पूरे थ्रू आउट फाउंडेशन से लेके फाइनल तक के 2% है, who are considered as a people who will correct the mistakes of others, have their own mistakes in their own module. Worst. आगे नेक्स्ट, अरे ये तो ठीक है, मैं या I can consider this also, चलो कहीं से कॉपी तो किया है। CA Inter का मॉड्यूल आप जिंदगी में खोल के देखोगे ना, there is interpretation of statute topic, उसके अंदर एक ही लाइन, एक सिंगल लाइन, एक ही लाइन 8 से 9 बार पेस्ट की है 2 पेजेस के अंदर, 8 से 9 बार 2 पेजेस के अंदर, 8 से 9 बार। उतना वो टॉपिक भी नहीं है, बस वो पैराग्राफ बार बार पेस्ट कर करके कर करके उसकी लेंथ बढ़ा दी 2 पेज तक के। मेरे को तो ऐसा लगता था कि मतलब वो देख के मेरे को ऐसा लगा किसी ने तो भी कंट्रोल सी कर दिया था एंड कंट्रोल we पे कुछ तो भी रख दिया, वो पेस्ट ही होते जा रहा जीवन में। आगे बहुत दिमाग खराब होता है मेरा, रात को सपने में आता है कभी कभी। आगे लिखना नहीं, लिखना नहीं, पढ़ते हैं high court. I hope so इसको तो भी ठीक से लिखा हो because this is the very renowned authority. The highest court of the appeal in each state और द यूनियन टेरिटोरी is high court. चलो पहले लाइन तो सही है, हर स्टेट या यूनियन टेरिटरी में highest form of appeal you can go to high court. Article 214 of the Indian constitution state that there must be a high court in each state. ठीक है, fine. The high court has the appellate, second point में थोड़ा डिस्प्यूट है। The high court has the appellant original jurisdiction and a super advisory supervisory jurisdiction. However, Article 227 of the Indian Constitution limits the High Court supervisory power. In India, there are 25 high courts, one of one for the each state and union territory, and one for each state and union territory. मैं बोला मैं क्यों गालियां देता हूं, समझ में आ रहा है क्या है ये यार? ये 25 का high court, one for each state and union territory and one for each state and union territory. क्या कर रहे हो? रहने दो, बच्चे इससे अच्छा नोट्स बना लेंगे गूगल से। सीरियसली मुझे एक बात बताओ, तुमको गूगल से सिर्फ डाटा कॉपी पेस्ट करके हाई कोर्ट के बारे में लिखने के लिए बोला, can you do the better job than this?
चुनिंदागिरी चल रही है। Six state shares the single high court, छह स्टेट मिलके एक हाई कोर्ट शेयर करते हैं। बोले कहां के होंगे, कहां कहां के होंगे? आसाम, मेघालय, मणिपुर, मिजोरम, त्रिपुरा, नागालैंड, अरुणाचल प्रदेश, सेवन सिस्टर्स। महाराष्ट्र, गोवा का हाई कोर्ट एक है, इनको मालूम है क्या पता नहीं। Six states share the same high court. An individual can see remedies against violation of fundamental rights in the high court by filing a writ under 220. क्या लिख क्या रख? ओके, सुनिए गौर से। कोई भी बंदा ये क्या बोल रहे हैं कि अगर किसी का फंडामेंटल राइट भी कहीं से अगर वायलेट हो गया तो तुम सीधा हाई कोर्ट में रेमेडी के लिए जा सकते हो। ऐसा नहीं है। हाई कोर्ट क्या खाली बैठे हैं क्या जीवन में? पहली बात मैं आपको मेंशन कर दूं, इंडिया में लिटिगेशंस की हालत इतनी है कि अगर आज के डेट में हम नए लिटिगेशंस हैंडल करना, अगर मतलब नए लिटिगेशन एक्सेप्ट करना बंद करें ना, तो अगले साढ़े तीन साल तक एग्जिस्टिंग लिटिगेशन खत्म करने में समय लग जाएगा। If you do not accept any single litigation right starting from this moment of time, it will take three and a half years to finish all the litigations. India में यह हाल है, ठीक है। और ये बोल रहा है कि किसी का फंडामेंटल राइट भी डैमेज हो गया, तुम सीधा हाईकोर्ट में जा सकते। पागल है जीवन में, हाईकोर्ट में आप जा ही नहीं सकते। There are two types of question. One is called as question of fact, second is called as question of law. Question of fact क्या है? क्वेश्चन ऑफ फैक्ट का मतलब है कि फॉर एग्जांपल लेट्स से, नाम बोलो बेटा, स्वयं, स्वया, नाम बोलो तनिष। स्वया ने तन्या को, स्वया ने तन्या को गोल्ड का नेकलेस बेचा। इसका मतलब ये नहीं तन्या पहनता है, तन्या ने खुद के गर्लफ्रेंड के लिए खरीदा। तन्या ने स्वया को चेक इशू किया। क्या इशू किया? चेक। इसने तन्या को बोल के बेचा 24 कैरेट का गोल्ड है। जब तन्या ने घर पे जाके इसको मेजर किया, ये 22 कैरेट का या 18 कैरेट का निकला। तन्या ने स्वया के ऊपर केस कर दिया। तन्या ने स्वया के ऊपर केस कर दिया, 24 कैरेट ने 18 कैरेट का गोल्ड बेचा, चीटिंग कर रहा है। मुझे एक बात बताओ, तुम्हारे दिमाग में पहले आया होगा कि स्वया इज एट द फॉल्ट क्योंकि उसने 24 की जगह 18 कैरेट का गोल्ड दिया, हो सकता है, बोलो हाँ है ना। व्हाट इफ तन्या का मेजरिंग इक्विपमेंट गलत है? व्हाट इफ तन्या ने जो 5 लाख का चेक दिया वो बाउंस हो गया? यू नेवर नो, बोलो हाँ है ना। दूसरी बात, ये केस तुम क्यों सुन रहे हो?
क्योंकि सर आप बोल रहे हो इसलिए। Yes, that I want to say. सिर्फ मैं बोल रहा हूं इसलिए तुमने सुनना जरूरी नहीं है। कहीं ऐसा है क्या कि ये केस का जब डिसीजन आएगा तब तुम सबको एक एक ग्राम गोल्ड मिलेगा? जोर से बोलो। So when a decision of the case only affects parties to the contract, that is called as question of fact. When a decision of the case only affects parties to the contract, that is called as question of fact. पर अगर decision of case, decision of case affects the entire nation या entire public, then it is called as question of law. Then it is called as question of law. अब मेरे को एक बात बताओ, जो चीज पूरे देश के ऊपर असर कर सकती है वो हाई कोर्ट में जानी चाहिए, या जो चीज सिर्फ दो लोगों को असर कर सकती है वो हाई कोर्ट में जानी चाहिए? So question of law goes to the high court, question of fact never goes to the high court. समझ में आ रहा है मैं क्या कह रहा हूं? जोर से बोले एक बार सुनो। Question of law goes to high court और the Supreme Court. And what they are writing, बोले किसी का फंडामेंटल राइट भी अगर डैमेज हुआ ना है हाई कोर्ट है, मतलब किसी ने खाने के अंदर सजीव प्राणी निकल गए, तुमने वेज मंगवाया था आया नॉन वेज, तुमने चाहा होटल के ऊपर केस कर दो, पहली बात क्या सीधा हाई कोर्ट जाओगे? वहां जाके क्या बोलेगे, देखो खाने में वो जज ऐसा मारेगा ना कान के नीचे। समझ में आ रहा है मैं क्या बोल रहा हूं? वो लेकर क्या फालतू गिरी जिंदगी में मेरे पास साढ़े तीन साल के केसेस पेंडिंग है, तू ये ऐसी हरकतें लेके आ रहा है मेरे पास। सबको मारेगा पकड़ के, जितने कोर्ट में होंगे ना सबको धोएगा। आपको पता है हाई कोर्ट में फालतू लिटिगेशन लेके जाने का पेनल्टी पांच लाख रुपए है। That is called contempt of the court, कि तुमने कोर्ट का समय फालतू चीज के लिए लगा दिया। जज ऐसा राइट लेफ्ट सेंटर लेता है ना तुमको, तुमको समझ में नहीं आएगा जिंदगी में कहां पे पेल दिया तुमको। पता चला दूसरे दिन दोनों जेल में बैठे हैं, केस वहीं सॉल्व हो रहा। Are you understanding? This is utter nonsense. मेरे को तो ऐसा लगता है हाई कोर्ट ने पहले लिखने वाले को जेल में डाल देना चाहिए। ऐसा कुछ नहीं है, fundamental right fight nothing but shit. It is only a question of law where it goes to the high court और the supreme court. ठीक है, जस्ट अंडरस्टैंड this. जो डिसीजन पब्लिक को मेनली अफेक्ट करता है, अच्छा कौन सा डिसीजन पब्लिक को अफेक्ट करता है? I will tell you just one single case, you will know this. Poona में, पूना का एग्जांपल लेते हैं, not to go far, Bombay high court वाला केस है, सिंपल है। पूना से गणपति की यात्राएं चलती है, गणपति में मिरवणूक निकलती है, ठीक है। पहली मिरवणूक जो निकलती है विसर्जन के वक्त, वो पहले माना, मानाचे पांच गणपति असतात, डेजिग्नेटेड फाइव टॉप गणपति मंडळ, मित्र मंडळ, वो मिरवणूक निकालते हैं। बोलो हाँ या ना? उसके बाद में बचे हुए लोग आते हैं। Is it? बोलो यस और नो। एक केस हुआ है एक पर्सन ने केस कर दिया कि ये माना चाहिए पांच गणपति फर्स्ट क्यों? Ganpati is a religious festival, सबको चांस मिलना चाहिए कि वो जब चाहे तब खुद की मिरवणूक निकाल के गणपति को विसर्जन कर पाए। लॉजिकली सही था, बोलो हाँ है ना? अपने घर का गणपति अपने को मंडल से भी अच्छा लग रहा है, क्या दिक्कत है? इस अभी इसका अगर डिसीजन आएगा तो सिर्फ दो लोगों के ऊपर असर, असर करेगा या पब्लिक के ऊपर असर करेगा? दूसरी बात, सिर्फ पूना के गणपति पे असर करेगा कि पूरे इंडिया के गणपति पे असर करेगा? राइट? ऐसे सवाल जाते हैं हाई कोर्ट में। ये बोल रहा है fundamental right. Are you understanding? Ram Janmabhoomi Ayodhya वाला केस, ऐसे सवाल जाते हैं हाई कोर्ट में। दिल्ली गैंग रेप केस, ऐसे सवाल जाते हैं हाई कोर्ट में कि जिसके अंदर पब्लिक को सीख के साथ डिसीजन भी मिले। फंडामेंटल राइट, कहां पकड़ के मारूं मैं इसको? आगे नीचे, उसके आगे तो हद पार कर दी। बोले court by filing writ under the article 210। इसके जिंदगी में इसको नहीं पता होगा कि रिट क्या होता है। नहीं, सच्ची में इच्छा है इसे पकड़ू कॉलर कान के नीचे चार बजाऊं और बोल बत, रिट क्या है बता तू मेरे को पहले। इसको नहीं पता रिट क्या है, I will tell you. और फिर तुमने मेरे को बोलना कि इसको सच में रिट पता होता, क्योंकि अगर इसको रिट पता होता यहां नहीं लिखता ना। What is writ? Question of law के ऊपर ही तुम हाई कोर्ट सुप्रीम कोर्ट में जा सकते हो, ठीक है। अब तुम्हारी इसमें लिखा है इसलिए मेरे को बोलना जरूरी है। I was avoiding the topic simply. ये फाउंडेशन लेवल पे बताने वाली बात है ही नहीं। अरे मैं फाइनल के बच्चों को रिट नहीं बताया कभी जीवन में। हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट में क्वेश्चन ऑफ लॉ जाता है, बट फिर भी किसी को क्वेश्चन ऑफ फैक्ट इतना हेवी है मॉनेटरीली या मटेरियलिस्टिकली। फॉर एग्जाम्पल ये केस जो मैंने बोला वो स्वया और टन्या के बीच में है। What if there is Ambani and Adani, कि अंबानी ने अंबानी ने अदानी से नेकलेस परचेस किया अनंत अंबानी के शादी के लिए, let's say, और नेकलेस की वैल्यू है 400-500 करोड़ रुपए। अब ये भाई कुछ तो भी ठीक है, फैक्चुअल है, दोनों लोगों के ऊपर ही सिर्फ असर होगा, कुछ भी होगा तो अपने को कुछ नहीं मिला, except entertainment nothing is going to get. अरे बोलो ना हाँ या ना, is it कि रील के लिए मटेरियल मिल जाएगा, चार मेम वाले पेजेस उसको मस्त पोस्ट करेंगे, अपने को मजा आएगा, that's it, nothing else, is it? बोलो हाँ या ना। पर ये चीज अगर तुम डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में लेके जाओगे तो डिस्ट्रिक्ट कोर्ट भी हाथ जोड़ देगा, बोलेगा भाई अंबानी अदानी मैं कौन है, मेरे को माफ करो सर, मेरी इतनी औकात नहीं है कि मैं इसको सॉल्व करूं। एज अ जज मैं डिसीजन तो दे दूंगा, पर तुमको भी मालूम है कि दुनिया तुमको देख रही है, पूरा देश तुमको दिख रहा है। मैं कुछ भी बोलूंगा ना तो पूरा देश कल से ये डिसीजन मानने लग जाएगा। मैं कुछ भी बोलूंगा तो कल से पूरा देश ये डिसीजन मानेगा, क्योंकि तुम दोनों लोग भारी लोग हो। मुझे एक बात बताओ, अंबानी अदानी के केस में अगर डिस्ट्रिक्ट कोर्ट ने कोई डिसीजन दिया, won't you use that decision throughout India? कितना भी फैक्चुअल क्यों ना हो, बोलो हाँ या ना, एवरीबॉडी यस और नो। तो ऐसे केसेस में डिसीजन किसने देना बनता है? उस कोर्ट ने जिसकी बात पूरी इंडिया सुनती है। And for this purpose, if this is so materialistic, so heavy case law, but it is a question of fact only, ये क्वेश्चन ऑफ फैक्ट ही है, पर ये इतना मटेरियल और इतना हेवी केस लॉ है कि डिस्ट्रिक्ट कोर्ट ने हाथ जोड़ दिए, भाई पूरे देश को मैं नहीं सिखा सकता, please go to the high court. तो फिर आप हाई कोर्ट में अपील भी नहीं कर सकते, you have to file a writ. Writ का मतलब होता है एन एप्लीकेशन और अ रिक्वेस्ट, एप्लीकेशन और अ रिक्वेस्ट कि सर जी केस लॉ हेवी है, डिस्ट्रिक्ट कोर्ट हैंडल करने के लिए रेडी नहीं है, हमारी रिक्वेस्ट है कि आप बता दो करना क्या है। This is called as writ petition. और इसके ऊपर भी मैं बोलता हूं, अगर हाई कोर्ट भी मना कर दे, अब for example high court Maharashtra का है, अंबानी अदानी का पूरे देश में नाम है, यहां तक कि इंटरनेशनली नाम है, वो रिहाना को नचाने लेने आया है, समझ में आ रहा है? कहां कहां से स्टीव जॉब्स आ रहा है, बिल गेट आ रहा है, स्टीव जॉब्स नहीं, my mistake, Zuckerberg आ रहा है, बिल गेट्स आ रहा है शादी के अंदर। उनको उन्होंने जिंदगी भर वो मार्क जकरबर्ग ने टी शर्ट पहने चे-, चेंज नहीं की, आदमी ने उसको काला कुर्ता पहना दिया है। समझ में आ रहा है तुमको? तो देखो अब अंबानी अदानी का केस है ना, तो ये पॉसिबल है कि बॉम्बे हाईकोर्ट बोले सर जी मैं मेरा वट सिर्फ महाराष्ट्र गोवा में चल रहा है सर, मेरे को माफ करो, तुम्हारा डिसीजन इंडिया लेवल का जाने वाला है, कल मैंने कुछ गलत बोल दिया ना देश की पब्लिक मेरे को मारने आएगी भाई, मैं नहीं बोल पाएगा, तुम जाओ और ऊपर। तो जब हाई कोर्ट बोल देता है कि रिट में कि मैं ये डिसीजन नहीं दे सकता या मैं गलत डिसीजन दे रहा हूं, you can go to Supreme Court against writ, that is called special writ petition, that is called special writ petition. This is called as writ. What is writ? It is a question of fact only. But district court said no boss, I am not in any mood और I am not capable to decide this, go to higher court. And higher court के पास आपने रिट फाइल किया, चलो हाई कोर्ट को लग रहा है स्टेट का मामला है संभाल लेंगे, तो हाई कोर्ट रिट एंटरटेन कर देगा। पर हाई कोर्ट को भी लग रहा है कि मेरा मामला ही नहीं है, देश का मामला है भाई, अंबानी अदानी के बाद खिलाफ कुछ भी बोलना दंगे फसाद करने वाली चीज है, मैं नहीं हैंडल करेगा। उसने हाथ जोड़ लिया, go to Supreme Court, special writ petition. This is called as writ. गधे ने कहां लिखा है ये? इसके पहले सेंटेंस का दूसरे सेंटेंस से कोई जुड़ा भी नहीं है। देखो क्या लिखा है, आप समझो बात को। Six states are single high court, पहला sentence, six state have single high court, ये भी उतना सच नहीं है। An individual can seek remedy against violation of fundamental right in the high court, ये दूसरा सेंटेंस जो एब्सोल्यूट राइट है, बाय फाइलिंग अ रिट। मजाक कर रहा है तू जिंदगी में?
क्या चल रहा है ये? This is absolute nonsense. बिल्कुल बंद नहीं है आतू। कंसेप्ट समझ में आ रहा है सबको? हाँ है ना? So this is not what is expected. इससे ज्यादा गाली नहीं दे सकता, बस थक गया मैं। आगे सुप्रीम कोर्ट वाला, प्लीज प्लीज मेरे को बचा लो, सब जन साथ में पढ़ेंगे। रेडी, 1 2 3 बोलो क्या है? The Supreme Court is the apex body of the judiciary. It was established on 26 January 1950. इसी दिन बनना था। स्कूल में जाके चॉकलेट खाए 26 जनवरी को, जिस दिन कॉन्स्टिट्यूशन आया उस दिन सुप्रीम कोर्ट आया, बात खत्म। क्लियर है concept? 26 January 1950, the Chief Justice of India is the highest authority appointed under Article 126. Chief Justice is considered as the, if I'm not wrong, probably तुमने ये सुना होगा, President is the first citizen of India. Who is second citizen of India? Who is second citizen of India? बोलो। The second citizen of India is Prime Minister. नहीं नहीं, my mistake, Vice President. First citizen is President, second, the second person of India, second citizen of India is Vice President, third person of India is a Prime Minister. Third person of India is a Prime Minister. Fourth citizen of India is governors of the state. Fourth citizen of India is a governor of the state. Fifth citizen of India are the ministers of the state. And sixth citizen of India is Chief Justice of India. ये पहले छह लोग इंडिया के सिटीजन्स प्राइमरीली माने जाते हैं। First president, second vice president, third prime minister, fourth governor of the state, fifth chief ministers of the state and sixth president, ये sorry chief justice. Are you understanding what is chief justice? Supreme Court का सबसे एक्सपीरियंस्ड जज। सुप्रीम कोर्ट एक ही है पूरे इंडिया में, हाँ, सुप्रीम कोर्ट का सबसे एक्सपीरियंस्ड जज is a chief justice of India. मतलब इंडिया में इसके ऊपर न्याय देने के लिए कोई है नहीं, इंडिया में इसके ऊपर न्याय देने के लिए कोई नहीं है। इसने जो बोला वो विधि का विधान है। कंसेप्ट समझ में आ रहा है मैं क्या कह रहा हूं? समझ में आ रहा है पक्का? जोर से बोले एक बार सुनो। इनको honorarily six citizens of the India बोला जाता है। ये जो मैंने छह गिनवाए, इनको ऑनररीली मतलब मान देते हुए बोलते हैं, these are the six citizens of the India. Clear है कंसेप्ट? मतलब वो होता है ना बिग फोर्स, वैसे six citizens. Are you understanding? उसमें कोई एज सच लॉजिक नहीं है, बट टू टेल you, याद रखने के लिए, six citizens of India. Are you understanding? बोलो हाँ है ना, जोर से बोले एक बार yes no. Next one. So next, Chief Justice under 126, the principal bench of the Supreme Court consists of 7 members including Chief Justice of India. Main Supreme Court में बहुत सारे बेंचेस रह सकते हैं, अलग-अलग सब्जेक्ट वाइज भी and authority and materiality wise भी।
Last when I heard, हालांकि चेंज भी हो सकता है, last when I heard there were 12 benches in the Supreme Court, जिसमें से सबसे खूंखार केसेस जो एंटरटेन करते हैं that is called as apex bench. At the apex bench, 12 में से जो अपेक्स बेंच है उसके अंदर 7 मेंबर्स होते हैं, जिसके अंदर चीफ जस्टिस कोर्ट में डिसाइजन देता है। सुप्रीम कोर्ट नॉर्मली जब भी केसेस एंटरटेन करता है प्रक्षोभक वाले, तब ऐसा नहीं होता कि एक ही जज आके बैठे, इट इज क्वाइट पॉसिबल 3 या 3 से ज्यादा जज बैठते हैं, so that they can make a informed decision making. एक जन गलत बोल सकता है, 7 जन एक साथ गलत नहीं बोल सकते। कंसेप्ट समझ में आ रहा है? सर 7 जन होंगे तो डिसीजन कैसे देंगे? बाय मेजोरिटी, बाय वोटिंग। 7 में से सब लोग वोट करेंगे, जिसका 4 वोट्स पॉजिटिव आएगा, 3 निगेटिव आएगा, that will be a voting. Is it very clear guys? जोर से बोले sir no. Next one, presently the number has increased to 34 including chief justice. फिलहाल, अ, सुप्रीम कोर्ट में 34 जस्टिसेस है, उसमें से एक चीफ जस्टिस है। Due to the rise in the number of cases and workload, an individual can seek a relief in the Supreme Court by failing, filing a writ pet-, अभी तक सही जा रहा था, क्यों? By filing a writ petition under Article 32. अब मैंने स्पेशल रिट पिटिशन आपको बोला है ऑलरेडी क्या होता है। हालांकि writ petition is at the high court, special writ petition is at the Supreme Court. अब उसने स्पेशल वर्ड कहाँ घुसा दिया उसको मालूम जीवन में, ठीक है। तो ये चीज को आपने बहुत अच्छे तरीके से याद रखना। समझ में आया पक्का? इसका डाटा ये वाला नहीं करना है, I will rather try कि इसको एक तो प्रिंटेड फॉर्म में कुछ तो भी बेटर लेवल पे दूं, ये मैं खुद नहीं सह सकता, बाद में तो छोड़ ही दूं। Is it very clear? जोर से बोले सर नो। यहाँ पे आपका फर्स्ट चैप्टर कंप्लीट होता है, इंडियन रेगुलेटरी फ्रेमवर्क। सबको समझ में आया बच्चों? जोर से बोले सर नो। चलो आज के लिए हम इतना काफी करते हैं। सॉल्व फॉर जल्दी छोड़ने के चक्कर में पौने सात बज गए। This is all for today. Have a nice day. Thank you बोलो बच्चा, जोर से बोलो। ओके, आंसर राइटिंग प्रैक्टिस के सेशंस 12 से 15 मार्च के बीच में शुरू होंगे। Every alternate day we are going to have 1 hour of session. Clear है कंसेप्ट सबको? हाँ है ना? जो अपने क्लास के बाद ही होगा, नियरली सवा सात बजे से लेके सवा आठ या साढ़े आठ बजे तक। Is it very clear? Yes और नो? तो उसके लिए कृपया थोड़ा प्रिपेयर करना शुरू कर दो if possible. Go for it fast. चलो, good day, God bless you, ओम नमः शिवाय।